नमस्कार दोस्तों, आप पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं NCERT English, जिसमें आज हम पढ़ेंगे snapshots बुक का लेसन सेवन birth. तो देखिए, इस लेसन के तीन इंपॉर्टेंट question answer तो हम कर चुके हैं, आज हम तीन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं, तो ध्यान से समझना। सबसे पहले चौथा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करेंगे, उसके बाद पांचवा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करेंगे और छठवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करेंगे, तो ध्यान से समझना। तो देखिए चौथा question, how did Andrew feel at the end of the story. End होता है खत्म, तो यहाँ पे कहानी के अंत में या कहानी के खत्म होने पर एंड्रयू जो है फील करता है यानी महसूस करता है, हाउ यानी कि कैसा। तो यहाँ पे क्वेश्चन तो आपको समझ आ गया कि कहानी के अंत में एंड्रयू कैसा फील करता है यानी कि कैसा महसूस करता है। तो देखिए चैप्टर में हमने आपको बताया था कि जब उसका पूरा काम खत्म हो जाता है तो फिर वो जो मॉर्गन का घर छोड़ देता है। रास्ते में वो बहुत थकावट महसूस कर रहा था और वो उस काम के बारे में सोच रहा था जो आज रात को उसने किया था, उस काम के बारे में सोच रहा था। उसे एहसास हो जाता है कि आखिरकार उसने कुछ वास्तविक काम किया है। तो देखिए ये बताया गया आंसर कि जैसे ही एंड्रयू जो मॉर्गन का घर छोड़ता है तो उसे थकान महसूस होती है, वह जो है उस काम के बारे में सोचता रहता है जो उसने रात को किया था और उसे एहसास होता है कि आखिरकार उसने कुछ वास्तविक किया है। तो देखिए आंसर बिल्कुल भी ज्यादा कठिन नहीं होने वाला क्योंकि तीन लाइन का आंसर है। तो देख लेते हैं कौन कौन से मीनिंग कठिन है। तो देखिए पहली लाइन, जैसे ही एंड्रयू ने मॉर्गन का घर छोड़ा उसे थकान महसूस हुई। एज यानी होता है जैसे ही, और एंड्रयू ने एंड्रयू लिखेंगे, और जो मॉर्गन का घर जो मॉर्गन को जो मॉर्गन ही लिखेंगे, और हाउस हो जाएगा घर, और का के लिए अपोस्ट्रोफी एस यहां लिखा जा रहा, तो जो मॉर्गन अपोस्ट्रोफी एस हाउस। और छोड़ना यानी होता है लीव, लीव का सेकंड फॉर्म होता है लेफ्ट, जो कि आपको पता होगा, तो लेफ्ट यानी छोड़ा, उसे यानी कि एंड्रयू की बात हो रही है तो ही लिखेंगे। और फिर थकान यानी होता है टायर्ड, जो कि आपको पता होगा, तो टायर्ड का मतलब होता है थका हुआ या फिर थकान। और महसूस हुई, महसूस होना को फील, और फील का सेकेंड फॉर्म होता है फेल्ट। तो यहाँ पे केवल थकान के लिए टायर्ड लिखा गया, बाकी कोई भी ऐसे मीनिंग नहीं है जो आपको पता ना हो। एज यानी जैसे ही, और लीव का सेकेंड फॉर्म होता है लेफ्ट।
और फील का सेकेंड फॉर्म फेल्ट होता है। अब देखिए, वह उस काम के बारे में सोचता रहा। ध्यान देना, जब भी कोई भी क्रिया रहा के साथ कहें, ऐसा नहीं है। यहाँ पे देखिए, सोच रहा था यदि देखते तो बात अलग थी। कोई भी क्रिया के अंत में ता लगा हो और फिर रहा रहे रही लगा हो तो ध्यान देना उसके लिए जो लिखा जाता है कीप प्लस आईएनजी फॉर्म लिखा जाता है, ध्यान रखना। जैसे हमने कहा मैं रात को पढ़ता रहा, मैं लिखता रहा, तो कोई भी क्रिया ता के साथ रहा रहे रही आए ना तो वो कंटिन्यूअस नहीं बनता है, ऐसा लिखा जाता है, कीप और आईएनजी फॉर्म लिखा जाता है। तो यहाँ पे कीप थिंकिंग हो जाएगा, ध्यान रखना, कीप थिंकिंग हो जाएगा। लेकिन यदि इसे हम पास्ट सिंपल में बनाएंगे तो कीप का केप्ट हो जाएगा और फिर थिंकिंग हो जाएगा, केप्ट थिंकिंग। और थिंक के साथ के बारे में ऑफ लगता है, ध्यान रखना, थिंक क्रिया के साथ ऑफ लगाते हैं। तो यहाँ पे केप्ट थिंकिंग हो जाएगा, ऑफ यानी के बारे में, अबाउट नहीं फिर आप वहां पे लगाते, ध्यान रखना थिंक क्रिया के साथ ऑफ वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। और फिर देखिए उस काम को द वर्क लिख देंगे हम, द वर्क यानी उस काम की बात हो गई, तो ही यानी कि वह द वर्क हो जाएगा, ऑफ यानी के बारे में, और यहाँ पे सोचता रहा यानी केप्ट थिंकिंग हो जाएगा। और जो यानी कि यहाँ पे काम की बात हो रही है, जो काम उसने रात को किया था, तो यहाँ पे जो कोई व्यक्ति यदि होता तो हु लिखते हैं, लेकिन यहाँ काम की बात हो रही है तो दैट लिखेंगे। ही यानी कि उसने, और रात को यानी द नाइट वो किया था, किया यानी करना, करना को डू कहते हैं और डू का थर्ड फॉर्म हो जाएगा डन। तो इस लाइन में तो कोई ऐसे वर्ड नहीं मिले हैं, बस ध्यान रखना कि केप्ट थिंकिंग ऑफ लिखना पड़ेगा, के बारे में सोचता रहा। फिर आगे देखिए उसे एहसास हुआ, उससे यानी ही हो जाएगा, और रियलाइज यानी एहसास होना होता है, ये आपको पता होगा, रियलाइज्ड, और दैट यानी की होता है तो दैट हो जाएगा। फिर देखिए आखिरकार को एट लास्ट कहा जाता है, ध्यान रखना, तो एट लास्ट यानी आखिरकार, तो ये तो सरल वर्ड है जो आपको पता भी होगा। एट लास्ट यानी आखिरकार, ही यानी उसने कुछ वास्तविक किया है, तो देखिए कुछ वास्तविक को समथिंग यानी कुछ और रियल यानी वास्तविक, तो समथिंग रियल यानी कुछ वास्तविक चीज, और किया है यानी करना, करना को डू कहते हैं, डू का थर्ड फॉर्म डन हो जाएगा, तो डन यानी किया है, और समथिंग रियल यानी कुछ वास्तविक किया ही उसने, और एट लास्ट यानी कि आखिरकार, और रियलाइज्ड यानी एहसास हुआ ही यानी उसे, दैट यानी की। तो देखिए कौन कौन से मीनिंग यहाँ पे कठिन मिले, एक तो टायर्ड यानी थकान, और एक यहाँ पे हमने बताया केप्ट थिंकिंग ऑफ यानी के बारे में सोचता रहा, और एट लास्ट यानी कि आखिरकार। तो केवल तीन चार वर्ड ही तो हैं, बाकी तो कोई ऐसे कठिन वर्ड नहीं है।
तो देखिए फिर पहली लाइन, तो एज जैसे ही एंड्रयू ने और लीव का सेकंड फॉर्म लेफ्ट यानी छोड़ा और फिर जो Morgan apostrophe S house, past simple है तो एज जैसे ही एंड्रयू लेफ्ट छोड़ा जो मॉर्गन अपोस्ट्रोफी एस हाउस, उससे थकान महसूस हुई, फिर पास्ट सिंपल आ गया तो ही और फील का सेकंड फॉर्म फेल्ट और टायर्ड यानी थकान, तो ही फेल्ट टायर्ड। अब देखिए वही यानी कि ही हो जाएगा, उस काम के बारे में सोचता रहा पास्ट सिंपल, तो यहाँ पे हमने आपको बताया कीप और आईएनजी फॉर्म होता है लेकिन सेकंड फॉर्म लिखते हैं पास्ट सिंपल में, तो केप्ट थिंकिंग ऑफ, ध्यान रखना kept thinking of the work, तो ही kept thinking of the work और फिर दैट ही जो कि उसने रात को किया था, परफेक्ट टेंस हो जाएगा पास्ट परफेक्ट, तो हैड सहायक क्रिया के साथ थर्ड फॉर्म, तो that he, that he had done यानी किया था, द नाइट यानी रात को किया था, तो that he had done the night. फिर आगे देखिए उसे एहसास हुआ यानी ही रियलाइज्ड दैट, उसे एहसास हुआ एट लास्ट आखिरकार ही यानी कि उसने। अब देखिए यहाँ उसने कुछ वास्तविक किया है, है यानी कि आपको लग रहा है उसने कुछ वास्तविक किया है, प्रेजेंट परफेक्ट, लेकिन एक चीज ध्यान रखना दैट के द्वारा वाक्य जुड़ा है और यहाँ पास्ट सिंपल है, तो भले ही यहाँ पे है वर्ड आ रहा है मतलब प्रेजेंट परफेक्ट हो रहा, लेकिन बनाएँगे पास्ट परफेक्ट, क्योंकि ये नियम होता है किसी कंजक्शन से जोड़ने के बाद यहाँ पास्ट है तो यहाँ भी पास्ट बनाना पड़ता है, तो यहाँ भी हैड सहायक क्रिया लगाएँगे और डन यानी किया है और फिर कुछ वास्तविक यानी समथिंग रियल हो जाएगा। तो यहाँ पे ही रियलाइज्ड दैट एट लास्ट आखिरकार ही उसने हैड डन किया है समथिंग रियल कुछ वास्तविक। एक बार पूरा आंसर रिपीट कर लेते हैं। एज जैसे ही एंड्रयू ने लीव का सेकेंड फॉर्म लेफ्ट जो मॉर्गन अपोस्ट्रोफी एस हाउस और ही फेल्ट टायर्ड और फिर ही kept thinking of the work that he had done the night, he realised that at last he had done something real. तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा और ये आंसर बिल्कुल भी कठिन नहीं है, आसानी से आप एक बार ही प्रैक्टिस करेंगे ना तो बिल्कुल बन जाएगा। इसके बाद देखिए अगला पांचवा question, how was Andrew feeling before the delivery. तो डिलीवरी से पहले एंड्रयू कैसा फील कर रहा था यानी कैसा महसूस कर रहा था। तो एंड्रयू डिलीवरी से पहले कैसा महसूस कर रहा था। अब डिलीवरी आप जानते हैं कि बच्चे का जन्म होना कहलाता है, तो उससे पहले एंड्रयू कैसा फील कर रहा था ये हमें बताना है।
तो देखिए चैप्टर में हमने आपको बताया था कि डिलीवरी होने से पहले जब एंड्रयू रास्ते में था तो बहुत सुस्त और थकावट महसूस कर रहा था और उसे कोई आइडिया नहीं था कि ये नाइट कॉल यानी ये रात्रि का जो बुलावा है उसकी लाइफ में असामान्य साबित होगा। तो देखिए ये आंसर बताया गया है कि एंड्रयू डिलीवरी से पहले बहुत सुस्त और थका हुआ महसूस कर रहा था, उसे कोई आइडिया नहीं था कि यह नाइट कॉल, नाइट कॉल मतलब रात्रि का जो बुलावा आया है असामान्य साबित होगा उसकी लाइफ में। तो यहाँ पे देखिए केवल दो लाइनें हैं, आंसर बहुत सरल है। तो देख लेते हैं सबसे पहले कौन कौन से मीनिंग कठिन है। तो देखिए एंड्रयू को एंड्रयू लिखेंगे, डिलीवरी से पहले ये लिखा है बिफोर द डिलीवरी, और फिर बहुत सुस्त, देखिए सुस्त के लिए आपको पता होगा डल कहते हैं, तो पहला शब्द हो गया डल, डल का मतलब होता है सुस्त, एंड टायर्ड अभी अभी हमने बताया था, थकान को बताया था या थका हुआ टायर्ड हो जाएगा, और महसूस कर रहा था यानी फीलिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे वेरी डल एंड टायर्ड हो जाएगा। बाकी देखिए एंड्रयू डिलीवरी से पहले महसूस कर रहा था, ये क्वेश्चन का हो जाएगा पूरा। अब देखिए उसे कोई आइडिया नहीं था, आइडिया इंग्लिश वर्ड लिखा है यानी विचार, तो नो आइडिया यानी कोई आइडिया नहीं, तो नो आइडिया हो जाएगा, उसे यानी ही हो जाएगा, दैट यानी की हो जाएगा। और यह नाइट कॉल, तो यहाँ पे दिस यानी यह नाइट कॉल यानी रात्रि का बुलावा। अब देखिए साबित होना यानी प्रूव होता है, जो कि आपको पता होगा कि प्रूव करना यानी सिद्ध करना या साबित करना होता है, तो प्रूव हो जाएगा। और फिर असामान्य के लिए यहाँ पे असामान्य के लिए अनयूजुअल लिखा गया है, तो ध्यान रखेंगे कि अनयूजुअल का मतलब होता है असामान्य। तो यहाँ पे केवल तीन वर्ड आपको मिले, एक तो डल सुस्त के लिए, प्रूव यानी साबित करना होता है, और अनयूजुअल मतलब होता है असामान्य। बाकी सभी मीनिंग यहाँ टायर्ड आपको पता है, नो आइडिया भी पता है, तो बाकी तो सभी मीनिंग पता है। तो देखिए पहली लाइन देखें तो एंड्रयू यहाँ सब्जेक्ट हो जाएगा, महसूस कर रहा था यानी कंटिन्यूअस टेंस है, तो वाज यहाँ पे सहायक क्रिया लगी, वही हमने यहाँ लगा दी, महसूस कर रहा था यानी फीलिंग यहाँ से लिख दिया हमने। और फिर क्या महसूस कर रहा था, वेरी डल एंड टायर्ड, तो यहाँ पे वेरी डल एंड टायर्ड और डिलीवरी से पहले तो बिफोर द डिलीवरी हो जाएगा। तो देखिए एंड्रयू वाज सहायक क्रिया फीलिंग महसूस कर रहा था वेरी डल एंड टायर्ड और फिर बिफोर द डिलीवरी हो जाएगा। फिर आगे देखिए उससे कोई आइडिया नहीं था यानी उसके पास कोई आइडिया नहीं था, तो देखिए हैड सहायक क्रिया लगाएँगे, तो यहाँ पे ही हैड नो आइडिया, उसे कोई आइडिया नहीं था, ही हैड नो आइडिया, उसे कोई आइडिया नहीं था दैट यानी कि, और फिर दिस नाइट कॉल, यह रात्रि वाला जो बुलावा है तो दिस नाइट कॉल और असामान्य साबित होगी। देखिए फ्यूचर सिंपल है, लेकिन यहाँ दैट से वाक्य जुड़ गया तो यहाँ पे जो विल सहायक क्रिया लगने वाली थी वो विल अपने पास्ट फॉर्म वुड में चेंज हो जाएगी। तो यहाँ दिस नाइट कॉल वुड सहायक क्रिया और फिर प्रूव यानी साबित होगी और अनयूजुअल यानी असामान्य। तो फिर he had no idea that this night call would सहायक क्रिया और प्रूव यानी साबित होगी, अनयूजुअल यानी असामान्य। एक बार पूरा आंसर रिपीट कर लेते हैं। Andrew was feeling very dull and tired और before the delivery he had no idea that this night call would prove unusual. तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा और ये आंसर बहुत आसान सा आंसर है, एक बार ही आप रिपीट करेंगे ना तो आराम से बन जाएगा। इसके बाद देखिए अगला छठवां क्वेश्चन, वाई यानी क्यों, was Joe Morgan waiting for, waiting for यानी किसी की प्रतीक्षा करना होता है। तो जो मॉर्गन प्रतीक्षा कर रहा था एंड्रयू की, क्यों कर रहा था? और इवन दो यानी कि भले ही, इट वाज नियरली, नियरली यानी लगभग, मिडनाइट यानी आधी रात, तो भले ही वह लगभग आधी रात हो चुकी थी, लेकिन फिर भी जो मॉर्गन एंड्रयू की प्रतीक्षा कर रहा था, क्यों कर रहा था? तो देखिए क्वेश्चन क्या है, जो मॉर्गन एंड्रयू की प्रतीक्षा क्यों कर रहा था, भले ही वह लगभग आधी रात थी। तो देखिए हमने आपको चैप्टर में बताया था कि जो मॉर्गन एंड्रयू की प्रतीक्षा इसलिए कर रहा था क्योंकि उसकी पत्नी को किसी भी पल दर्द हो सकता था और वह नहीं चाहता था कि कुछ जो है गलत हो जाए, क्योंकि जो मॉर्गन और उसकी पत्नी सुसान मॉर्गन, ये जो कपल है, ये 20 साल के बाद बच्चे की उम्मीद कर रहे थे। तो देखिए आंसर बताया गया है कि जो मॉर्गन एंड्रयू की प्रतीक्षा इसलिए कर रहा था क्योंकि उसकी पत्नी को किसी भी पल दर्द होने की उम्मीद थी और वह कुछ गलत ना हो जाए ऐसा चाहता था, क्योंकि वो कपल जो था अपनी शादी के 20 साल बाद बच्चे की उम्मीद कर रहा था। तो देखिए आंसर ज्यादा कठिन नहीं है, चार लाइन का आंसर है। तो देख लेते हैं कौन-कौन से मीनिंग कठिन है। तो देखिए पहली लाइन तो क्वेश्चन की हो जाएगी, ये रही कि जो मॉर्गन जो है वेटिंग कर रहा था एंड्रयू की, ये लाइन क्वेश्चन की हो जाएगी बिकॉज यानी क्योंकि। फिर आगे देखिए उसकी पत्नी को, यानी कि यहाँ पे जो मॉर्गन की जो पत्नी है हिज वाइफ कह सकते हैं आप, हिज वाइफ। और फिर देखिए किसी भी पल यानी एनी यानी होता है किसी भी, और फिर मूवमेंट यानी होता है पल, तो एनी मोमेंट यानी कि किसी भी पल। और दर्द को आपको पता होगा पेन कहते हैं, पेन यानी दर्द। अब देखिए होने की, होना को यहाँ पे हैव लिखा गया है तो टू हैव लिखेंगे हम होने की, तो ध्यान रखना एक शब्द हो गया टू हैव यानी कि होने की।
फिर उम्मीद थी, देखिए उम्मीद यानी कि होता है एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट करना यानी उम्मीद करना, तो ध्यान रखना है कि एक्सपेक्ट का मतलब होता है उम्मीद करना, सेकेंड और थर्ड फॉर्म होता है एक्सपेक्टेड, तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड लिखा गया है उम्मीद के लिए, तो एक्सपेक्टेड यानी कि उम्मीद करना। और टू हैव होने की, पेन यानी दर्द, एनी मोमेंट यानी किसी भी पल, और हिज वाइफ यानी उसकी पत्नी को। फिर आगे देखिए, और वह, एंड ही और वह, कुछ भी गलत ना हो जाए नहीं चाहता था। देखिए चाहता था यानी हम कह सकते हैं वांट, और नॉट लगा है तो नॉट वांट, नॉट वांट। और फिर एनीथिंग यानी कि कुछ भी हो, एनीथिंग यानी कोई भी चीज, तो एनीथिंग हो जाएगा। देखिए गलत हो जाए तो गलत होना को, देखिए रॉन्ग होता है गलत, और जाना को आप कहते हैं गो, तो यहाँ पे गो रॉन्ग लिखा गया है, ध्यान रखना गो रॉन्ग का मतलब होता है गलत होना, लेकिन जब दूसरी क्रिया लिखेंगे तो टू लगा के, टू गो रॉन्ग यानी गलत हो जाए। और फिर नॉट वांट नहीं चाहता था, एनीथिंग यानी कि कोई भी चीज या कुछ भी कह सकते हैं। और फिर आगे देखिए क्योंकि, क्योंकि यानी कि हो जाएगा क्योंकि के लिए बिकॉज, और फिर द कपल यानी कि जोड़ा कहलाता है हिंदी में, अंग्रेजी वर्ड लिख दिया हमने द कपल। और फिर अपनी शादी, देखिए यहाँ पे अपनी के लिए देखिए कपल लिख रहे हैं, कपल तो दो लोग होते हैं ना, तो यहाँ पे दो लोग यानी दे समझ के दियर लिखना पड़ेगा, तो दियर। अब शादी को यहाँ वेडिंग लिखा गया, आप चाहें तो मैरिज भी लिख सकते हैं, तो दियर वेडिंग हो जाएगा, दियर वेडिंग। और फिर देखिए यहाँ ट्वेंटी ईयर्स यानी बीस साल, और फिर के बाद को क्या कहते हैं, आफ्टर कहते हैं, तो आफ्टर यानी के बाद। और फिर बच्चे की उम्मीद कर रहा था यानी बच्चे को हम चाइल्ड कह सकते हैं, और किसी भी चीज की उम्मीद करना हमने अभी अभी बताया एक्सपेक्ट होता है, तो एक्सपेक्ट ही हम लिखेंगे, लेकिन आईएनजी फॉर्म लगा के, क्योंकि कंटिन्यूअस है तो एक्सपेक्टिंग हो जाएगा। तो देखिए यहाँ ज्यादा मीनिंग कठिन नहीं है, एक तो टू हैव हो गया यानी होने की, और फिर एक्सपेक्टेड यानी उम्मीद करना का थर्ड फॉर्म हो गया, और फिर टू गो रॉन्ग यानी गलत हो जाए, नॉट वांट नहीं चाहता, एनीथिंग यानी कोई भी चीज, और फिर यहाँ कपल इंग्लिश वर्ड, और दियर वेडिंग हो गया, और फिर यहाँ आफ्टर यानी के बाद, और फिर चाइल्ड यानी बच्चे की हो गया, और एक्सपेक्टिंग यानी उम्मीद कर रहा। तो देखिए पहली लाइन क्वेश्चन की हो जाएगी, बस वाज सहायक क्रिया यहाँ रख देना, तो जो मॉर्गन वाज सहायक क्रिया वेटिंग फॉर एंड्रयू, ये लाइन इतनी क्वेश्चन की हो गई। उसके बाद लिखा बिकॉज यानी क्योंकि, तो ये लाइन हो गई क्वेश्चन की। फिर लिखा बिकॉज यानी कि क्योंकि। अब देखिए उसकी पत्नी को हिज वाइफ लिखेंगे, तो हिज वाइफ, और फिर यहाँ पे वाज सहायक क्रिया लगा के एक्सपेक्टेड यानी कि उम्मीद थी। देखिए ये पास्ट सिंपल का पैसिव वॉइस बना दिया, तो हिज वाइफ वाज एक्सपेक्टेड उम्मीद थी, टू हैव यानी कि होने की, द पेन यानी कि दर्द होने की, और फिर एनी मोमेंट यानी कि किसी भी पल, तो हिज वाइफ वाज सहायक क्रिया expected to have the pain any moment. फिर आगे देखिए, और वह कुछ भी गलत हो जाए नहीं चाहता था, यानी एंड ही और वह। अब देखिए नहीं चाहता था, पास्ट सिंपल का नेगेटिव आपको पता है डिड सहायक क्रिया, फिर not first form, and he did सहायक क्रिया और नॉट वांट नहीं चाहता था, और फिर दूसरी क्रिया आ रही है ना तो टू लगा के to go wrong, to go wrong यानी कुछ गलत हो जाए, तो टू गो यानी हो जाए, रॉन्ग यानी गलत, और एनीथिंग यानी कि कुछ भी चीज। तो एंड ही डिड सहायक क्रिया, नॉट वांट नहीं चाहता था, टू गो रॉन्ग कुछ गलत हो जाए, एनीथिंग यानी कुछ भी। और फिर आगे देखिए बिकॉज क्योंकि, बिकॉज क्योंकि द कपल, अब देखिए कपल वाज सहायक क्रिया लगाएंगे, ध्यान रखना कपल में होते जरूर दो लोग हैं, लेकिन कपल को एक वचन माना जाता है, तो वाज सहायक क्रिया, तो बिकॉज द कपल वाज सहायक क्रिया, और किसी भी चीज की उम्मीद करना एक्सपेक्ट होता है तो एक्सपेक्टिंग उम्मीद कर रहा था। आ चाइल्ड यानी एक बच्चे की, तो आ चाइल्ड देखिए यहाँ पे बच्चे का मतलब बहुवचन से नहीं है कि चिल्ड्रन को आप लिख दें, तो आ चाइल्ड एक बच्चे की उम्मीद कर रहा था, और दियर वेडिंग उनकी शादी के, तो यहाँ दियर वेडिंग या दियर मैरिज भी आप लिख सकते हैं। तो बिकॉज द कपल वाज सहायक क्रिया एक्सपेक्टिंग अ चाइल्ड, और फिर twenty years after, twenty years after यानी बीस साल बाद, दियर वेडिंग यानी कि अपनी शादी के। एक बार पूरा आंसर रिपीट कर लेते हैं। देखिए एक लाइन क्वेश्चन की हमने लिखी थी क्या जो मॉर्गन वाज सहायक क्रिया वेटिंग फॉर एंड्रयू बिकॉज क्योंकि his wife was expected to have the pain any moment and he did not want to go wrong anything because the couple was expecting a child twenty years after their wedding. तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा, और ये आंसर बिल्कुल भी कठिन नहीं है, बस एक दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो आराम से ये आंसर आपसे बनने लगेगा। तो आज हमने तीन इंपॉर्टेंट question answer किए, बाकी बचे क्वेश्चन आंसर आगे के वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।